Good morning everyone, welcome to PW onlyias. दोस्तों बात करें अगर जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स की, तो अप्रैल मंथ की अगर हम बात करें ना, तो एक बहुत ही बड़ा नया रिकॉर्ड यहाँ पे हमें देखने को मिला है कि एक महीने के अंदर जो कलेक्शंस थे वो 2 लाख करोड़ को भी क्रॉस कर चुके हैं। और यहाँ पर हमारा नया नंबर क्या है, 2.1 लाख करोड़। ये अपने आप में बहुत ही हिस्टोरिक नंबर है, ठीक है। पहले ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा था यार कि 1 लाख या 1.5 लाख करोड़ हो जाए तो भी अच्छी बात है, पर ये नंबर्स तो बहुत ज़्यादा हाई पे जा रहे हैं। एक नया हाई हमें देखने को मिला है जिस तरह से नंबर्स ने 2.1 लाख करोड़ यहाँ पे अचीव किया है। ध्यान रखिएगा ये है ग्रॉस जीएसटी। अगर हम बात करेंगे नेट की तो वो लगभग 1.92 लाख करोड़ है, क्योंकि कुछ यहाँ पे, अ, रिफंड्स वगैरह होते हैं तो उन चीज़ों को भी ध्यान में दिया जाता है। एक्चुअल में होता क्या है कि जो अप्रैल मंथ का डेटा आता है ना, अभी जैसे अब, अ, कल डेटा आया, 1 मई को डेटा आया, तो वो डेटा अप्रैल मंथ का था। और अप्रैल मंथ में किस चीज़ की बात होगी, जो कहीं ना कहीं हमने मार्च में कलेक्ट किए। और मार्च मंथ जो रहता है ना, वहां पर आप नोटिस करते हो फाइनेंशियल ईयर का अंत होता है, तो हर कोई अपने बुक्स को क्लोज करने की कोशिश करता है, तो उस महीने जनरली हाई आता ही है, पर इतना हाई आता है ये हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था, ठीक है ना। तो ये बहुत अच्छी बात है, जीएसटी कलेक्शंस बहुत तेजी से इंक्रीज हो रहे हैं और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी का बोलना है ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि इकोनॉमी के अंदर बहुत ही अच्छा मोमेंटम आज के समय देखने को मिल रहा है। दोस्तों डेट है आज की 2 मई 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर। पहला जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे ईशान के बारे में। सर ईशान तो मेरे दोस्त का नाम है, हाँ वो बात ठीक है, पर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं प्रोजेक्ट ईशान की। प्रोजेक्ट ईशान है क्या? It stands for Indian single sky harmonised air traffic management in Nagpur. अब सर ये बात तो बिल्कुल समझ नहीं आई कि क्या है ये। देखो समझते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब आप जानते हो, देखो जैसे आप फ्लाइट वगैरह में आप लोग कभी गए होंगे, ठीक है ना, या नहीं भी गए कोई दिक्कत नहीं, आप लोगों ने मूवीज वगैरह देखी होंगी, राइट, कि किस तरह से ऐसे पायलट्स होते हैं एयरक्राफ्ट्स के अंदर, एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं इनके सामने, इसके माध्यम से वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें कम्युनिकेट करते हैं। क्या आपने ये सोचा कि ये सारा चीज़ें कौन कम्युनिकेट कर रहा है, किससे ये बातचीत कर रहे हैं? एक्चुअल में क्या होता है ना, हमारे यहाँ पे होते हैं F I R. F I R मतलब जो पुलिस स्टेशन लिखवाते हैं, नहीं, ये this stands for F I R, flight information region, ठीक है। अब इंडिया की अगर हम बात करें ना तो 4 मेन एफ आई आरज हैं। एक है दिल्ली एफ आई आर, एक है आपका मुंबई एफ आई आर, एक है आपका चेन्नई एफ आई आर और चौथा है आपका कोलकाता। कुछ और सब एफ आई आर भी हैं, पर हमें ये 4 का पता होना चाहिए। अब आप पूछेंगे सर ये एफ आई आर करते क्या हैं? देखो जितनी भी हमारी एयर स्पेस होती है ना, उसको यहाँ पे ये कंट्रोल करते हैं। Plus at the same time air traffic कितना है, क्योंकि देखो पायलट्स को बताना है ना कि भैया एयर ट्रैफिक कितना है, कहाँ से जाओगे ठीक रहेगा। Plus at the same time वहाँ पर वेदर की क्या स्टेटस है, कहीं बारिश वारिश ज़्यादा तो नहीं हो रही, कहीं विंड वगैरह ज़्यादा तो नहीं चल रही, आप लोग नोटिस करते होंगे मूवीज़ के अंदर। ये सारा काम किसका रहता है? ये सारा काम इन डिफरेंट डिफरेंट एफआईआर का रहता है। अब होता क्या है ना, हर एफआईआर की अपने अपने रीजन में पकड़ होती है। क्या मतलब पकड़ का मतलब, जैसे मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। यहाँ पर आप नोटिस करो, जैसे हम यहाँ पे फोकस करते हैं, ये देखो जैसे कोटा की बात करें, अब कोटा आता है दिल्ली एफआईआर के अंदर, उसी तरह से यहाँ पे शिमला है, शिमला भी दिल्ली एफआईआर के अंदर ही आता है। तो अगर मान लो इसको, ये दोनों जो स्टेशन थे कोटा भी और शिमला भी, ये एक ही एफआईआर के अंदर है, बिल्कुल। तो यहाँ पर तो देखो कोई भी दिक्कत नहीं है, यहाँ पर तो दिल्ली एफआईआर ही पूरे तरह से कम्युनिकेट कर लेगा, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन इनको वही देगा। पर कोई और सिचुएशन समझते हैं, मान लो आपको जाना है दिल्ली से, मान लो आपको कोल्हापुर जाना है, ठीक है। अब नोटिस करो इसमें दो एफआईआर आ गई, पहले तो दिल्ली वाली एफआईआर काम करेगी यहाँ तक, इसके बाद आपकी मुंबई एफआईआर होगी जो कहीं ना कहीं चीजें मैनेज करेगी, है कि नहीं। जब ये चीज होती है, जब डिफरेंट डिफरेंट एफआईआर इन्वॉल्व हो जाती है, उस केस में चाहिए होता है सर अच्छा खासा कोऑर्डिनेशन, बिल्कुल ठीक बात है। ऊपर से पायलट का काम बढ़ गया। आप पूछेंगे सर पायलट का काम कैसे बढ़ गया? अरे पायलट को डिफरेंट डिफरेंट एफआईआर के साथ बातचीत करनी पड़ रही है, बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट सेंटर के साथ कम्युनिकेट करना पड़ रहा है, डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल क्लियरेंसेस लेनी पड़ रही हैं, और जो कमांड सेंटर है उनका भी कहीं ना कहीं टास्क बढ़ गया। चलो ठीक है, ये बात तो समझ आई। और क्या दिक्कत आ रही है डिफरेंट डिफरेंट एफआईआर होने की वजह से? और दिक्कत ये भी आती है, मान लो आपको दिल्ली से कोल्हापुर ही जाना था, अब आप सोचेंगे सर मैं ऐसे चला जाता हूँ बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन के अंदर, पर एक्चुअल में आप नोटिस करना कभी भी एक फ्लाइट का पाथ बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट लाइन नहीं होता। पता है क्यों वो? क्योंकि एक्चुअल में ना दिल्ली एफआईआर के अंदर तो भले ही वो शॉर्टेस्ट रूट आपको बता देगा कि भाई ऐसे जा सकते हो, पर दिल्ली एफआईआर वाला मुंबई एफआईआर के बारे में नहीं बता पाएगा कि वहां पर सिचुएशन कैसी है, वहां पे एयर स्पेस क्या है, वहां पे एयर ट्रैफिक क्या है, बाकी सारी चीजें। तो एक्चुअल में ना जो हो सकता है वो फ्लाइट कुछ ऐसे जा रही हो कि यहाँ से इसका रूट वगैरह चेंज करके, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट एफआईआर इन्वॉल्व है ना, इस वजह से ये दिक्कत आती है कि कई बार जो शॉर्टेस्ट रूट होता है वो with in a particular FIR तो मिल जाता है, पर डिफरेंट एफआईआर के बीच में नहीं मिल पाता। चलो ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं कि भाई हमें चार एफआईआर नहीं चाहिए, हम एक सिंगल बना देते हैं। अब आप पूछेंगे सर उससे फायदा क्या होगा? अब देखो दिक्कत क्या आ रही थी कि कई बार ना रूट हमें ऐसे घूम फिर के जाना पड़ रहा था because of different FIR. अगर हमारा स्ट्रेट रूट हो जाएगा तो उससे जो पाथ है वो कहीं ना कहीं शॉर्टेस्ट हम निकाल पाएंगे, और शॉर्टेस्ट पाथ निकालने का मतलब हमारा क्या बचेगा, हमारा फ्यूल बचेगा। और फ्यूल बचना की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है? फ्यूल बचने की इतनी इंपॉर्टेंस इसलिए है कि अगर मान लो हर जो फ्लाइट इंडिया में आज उड़ रही है, अगर वो रोज एक एक मिनट भी सेव करे ना, तो एक दिन का हम एक लाख बीस हजार लीटर फ्यूल बचा सकते हैं। और अगर इतनी ज्यादा सेविंग होगी, इसका मतलब क्या है भैया, इंडिया का इंपोर्ट बिल भी तो कम होगा। एंड ऊपर से साथ ही साथ अगर फ्लाइट सस्ती हो रही है, मतलब जो इंडिगो और इनको सस्ता पड़ रहा है क्योंकि पेट्रोल कम, फ्यूल कम लग रहा है, तो कहीं ना कहीं बेनिफिट किसको होगा, बेनिफिट मेरे और आपके जैसे कस्टमर्स को होगा कि हो सकता है फ्लाइट सस्ती भी हो जाए। तो ये फोकस है ईशान का कि इंडिया में एक single sky harmonised air traffic management कर दें। ये जो इतने चार पांच हमारे पास है, मतलब चार मेन और बाकी जो सब एफआईआर है उनकी जगह हम एक ही कर दें, इन सारी एयर स्पेस को हम कंसोलिडेट कर दें। ये फोकस है प्रोजेक्ट ईशान का।
अब इसको सेंटर किया जाएगा नागपुर के अंदर, तो सारे आपके ऑपरेशंस वगैरह हो गया, कैपेसिटी हो गया, उनको कहीं ना कहीं हम स्ट्रीमलाइन कर पाएंगे और फ्लाइट टाइम वगैरह भी बहुत अच्छे से कम कर पाएंगे, ठीक है ना। मुझे देखो बहुत इंटरेस्ट है मतलब ये एविएशन सेक्टर के अंदर, इसलिए थोड़ा मैंने आपको डिटेल में समझाया है, बट I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी अगर आप नोटिस करोगे इतना आसान नहीं होने वाला, ठीक है ना, बहुत सारे चैलेंजेस भी आएंगे कि टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करना, एग्जिस्टिंग प्रोसेस के अंदर चेंज करना, एयर ट्रैफिक ऑफिसर्स को रीट्रेन करना, तो काफ़ी मुश्किलें आ सकती हैं इसके अंदर। पर फोकस हमारा डेफिनेटली रहेगा कि कैसे हम इसको रीस्ट्रक्चर कर पाएँ, जो एग्जिस्टिंग गैप्स हैं हम कहीं ना कहीं उसको कम कर पाएँ, कम्युनिकेशन सर्विलेंस वगैरह के अंदर हम अच्छे से बातचीत कर पाएँ। ये सारा फोकस यहाँ पे इस प्रोजेक्ट का रहने वाला है, तो ध्यान रखिएगा प्रोजेक्ट ईशान इंडिया का इस चीज़ के साथ लिंक करता है। अब देखो यहाँ पे airport authority of India AAI का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है, जो कि एक क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है under DGCA, director general of civil aviation, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंतर्गत आता है। मैंने जैसा बताया ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1995 के अंदर एक्ट लाया गया था पार्लियामेंट के द्वारा, जिसके माध्यम से जो पहले आपकी नेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी थी और साथ ही साथ international airport authority of India, इनको यहाँ पे मर्ज करके इसको यहाँ पे बनाया गया था। तो इंडिया में जो भी आपके, अ, सिविल एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको मैनेज करना, अपग्रेड करना, नया बनाना, मेंटेन करना, चाहे ग्राउंड पे हो, एयर स्पेस पे हो, वो सारा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ही काम बन जाता है। काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल था। अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट हमारा टॉपिक और भी इंटरेस्टिंग है, ये है आपका एगशेल स्कल प्रिंसिपल। क्या है सर ये एगशेल स्कल प्रिंसिपल? बड़ा ही अजीब सा नाम इसका हमें देखने को मिल रहा है। चिंता मत करो। जैसे फॉर एग्जांपल आप समझो, मान लो आप दो दोस्त फुटबॉल खेल रहे थे, या दो दोस्त कह लो या दो लोग आप फुटबॉल खेल रहे थे। अब फुटबॉल के टाइम के ऊपर ना आपने सामने वाले को थोड़ा सा इंजरी कर दी, मतलब कई बार हो जाती है ना धक्का मुक्की में थोड़ा बहुत इंजरी हो जाती है। अब एक्चुअल में आपने नोटिस किया कि यार मैंने तो एक हल्का सा इसको धक्का ही मारा था और इस धक्का मारने की वजह से सामने वाला तो पूरा लहूलुहान हो गया। अब पता है ऐसा पता क्यों होता है? हो सकता है इसकी ना यहाँ पे मान लो इसकी शोल्डर में पहले से ऑलरेडी कुछ एग्जिस्टिंग कुछ सिचुएशन थी, ऑलरेडी ये शोल्डर इसका कमजोर था या फिर शोल्डर में ऑलरेडी इसकी इंजरी हो सक-, हो रखी थी, पर आपको इस बात का पता नहीं था कि यार इसके शोल्डर में इंजरी हो रखी है। आपने तो नॉर्मली मतलब जैसे आप टैकल करते हो उसका करने की कोशिश करी, <coughs> पर हुआ क्या, पर हुआ ये कि आप इसके बारे में जानकारी नहीं रखते थे और आपके एक छोटी सी इंजरी करने की वजह से ही इसको एक बहुत बड़ी इंजरी होगी। इसी चीज को बोलते हैं हम एगशेल। देखो कई होते हैं ना कि इनका मतलब कोई बॉडी पार्ट ऐसा होता है कि बहुत ही कमजोर होता है, राइट, उसको हम बोल देते हैं क्या, एगशेल। की मतलब जैसे होता नहीं कि आपने, अ, अंडे को बड़े आराम से आप तोड़ देते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी एक्चुअली वही हो रहा है कि इसका शोल्डर इतना ज्यादा कमजोर था या शोल्डर के ऊपर ऑलरेडी इंजरी हो रखी थी, तो आपने हल्का सा ही उसको झटका मारा और उसका बहुत बड़ी एक इंजरी होगी। ध्यान रखना आपको यहाँ पता नहीं था कि भाई इसका शोल्डर कमजोर है, आपने तो बाय चांस खेलते खेलते ये चीज करी।
अब देखो ऐसे केस में पता क्या होता है कि मान लो ये ऐसा केस, ऐसे केसेस कई बार कोर्ट वगैरह में चले जा चुके हैं, जैसे 1890 का एक बहुत बड़ा फेमस केस है जहां से इस चीज को, प्रिंसिपल को इजाद किया गया। अब यहाँ पर ऐसा बोला कि मान लो कोई पर्सन है जिसकी स्किल, स्कल बहुत ही थल, थिन है, ठीक है ना, कि मतलब बिल्कुल एगशेल की तरह। अब देखने में बंदा बिल्कुल नॉर्मल लगता है, पर है उसका जो वो पार्ट बहुत ज्यादा कमजोर, बहुत ही डेलिकेट नेचर का पर्टिकुलर, अ, वो पार्ट है। अब ऐसे केस में पता क्या होता है, जो एगशेल स्कल रूल ये कहता है कि जिस पर्सन ने उस बंदे को हिट किया उसको ही एक्सट्रीम कॉन्सिक्वेंसेस भरने पड़ेंगे। अब ऐसा हो सकता है ना, जैसे मान लो आप बोलोगे यार कि यार मुझे तो पता ही नहीं था कि इसका शोल्डर इतना ज्यादा कमजोर है तो मैं नहीं मारता इसको, आप मेरे ऊपर इतना ज्यादा बड़ा वो क्यों लगा रहे हो, राइट। या फिर मान लो किसी और बंदे ने, कुछ और दो बंदों के बीच में लड़ाई होगी और लड़ाई में इसने एक थप्पड़ ही मारा था इसको, पर उस थप्पड़ लगने की वजह से क्या हुआ, उसके ऑलरेडी जो मेडिकल कंडीशन ऑलरेडी कुछ चल रही थी उसके गाल के ऊपर, वो मेडिकल कंडीशन बहुत ज्यादा बढ़ गई। फिर इसने इसको बोलेगा यार मुझे तो 1 करोड़ रुपया दो क्योंकि मेरे गाल के ऊपर ऑलरेडी मेरे इंजरी हो रखी थी, आपने उस इंजरी को इतना ज्यादा बढ़ा दिया कि अब मुझे बहुत बड़ी बीमारी हो गई है। अब ये बंदा तो ये बोलेगा नहीं यार मैंने तो सिर्फ एक थप्पड़ मारा था, एक नॉर्मल बंदे को थप्पड़ मारता तो मान लो 10,000 रुपया ले लो मेरे से, ये 1 करोड़ क्यों मांग रहे हो। तो सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि ऐसा नहीं, हम यहाँ पे लगाते हैं क्या, एगशेल स्कल प्रिंसिपल, यानी कि अगर मान लो किसी एक पर्सन को कुछ भी एक्सट्रीम कॉन्सिक्वेंसेस हो जाते हैं आपके कोई भी एक्ट की वजह से, तो बिल्कुल उसके ऊपर एगशेल स्कल प्रिंसिपल लगाया जाएगा, उस पर्सन को बहुत अच्छा खासा कंपनसेशन दिया जाएगा। This is known as eggshell skull principle कि offender will be liable for all the injuries that might be intensified. आपके एक थप्पड़ मारने की वजह से हम ये नहीं देखेंगे कि नॉर्मल पर्सन के क्या इंपैक्ट आता है, नहीं, उस वाले पर्सन के ऊपर क्या इंपैक्ट आया, भले ही उसकी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंडीशंस थी, उसके ऊपर क्या इंपैक्ट आया प्री एग्जिस्टिंग कंडीशंस की वजह से, वो सारे डैमेजेस इस बंदे को भरने पड़ेंगे। अब ऐसा ही एक कोर्ट, अ, केस था, वो कोर्ट के पास गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने उस केस के अंदर बेसिकली ये बोला है कि देखो अगर हम बात करते हैं, एक सेकेंड, अ, नहीं यहाँ नहीं, तो सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली ये बोला है कि यहाँ पर ना क्या हुआ है कि जब हम एगशेल रूल को लगाएंगे उस केस में जरूरत क्या चाहिए कि प्री एग्जिस्टिंग वल्नरेबिलिटी हो या मेडिकल कंडीशन होती है, और अगर वो इंक्रीज हो जाती है नेग्लिजेंस की वजह से, उस केस में हम एगशेल रूल लगाएंगे। जो केस गया था ना सुप्रीम कोर्ट के पास, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऑलरेडी वो पर्सन के ऊपर प्री एग्जिस्टिंग वल्नरेबिलिटी नहीं थी तो इस केस में नहीं लगेगा, बट डेफिनेटली डिस्कशन जरूर हुआ एगशेल स्कल प्रिंसिपल का, तो इसलिए हमें ये प्रिंसिपल जानना अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप पढ़ना चाहो तो प्रेजेंट केस पढ़ भी सकते हो। इसमें हुआ क्या था ना कि एक पर्सन ने अपना एक ट्रीटमेंट करवाया, तो उसके पेट के अंदर ना 2.5 सेंटीमीटर की एक नीडल हॉस्पिटल वालों ने छोड़ दी, ठीक है ना, उसकी जब अपेंडिक्स वो रिमूव करवाने गई, तो बाद में क्या हुआ, पाँच लाख रुपए का उसको यहाँ पे पैसा दिया गया। फिर स्टेट कंज्यूमर फोरम के ऊपर उसकी अपील करी गई, वहाँ पर उन्होंने बोला कि नहीं इसको कंपनसेशन सिर्फ एक लाख मिलेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं, इसको पाँच लाख रुपया पहली बात तो कंपनसेशन मिलेगा और यहाँ पर एगशेल स्कल प्रिंसिपल आप नहीं लगाओगे क्योंकि उस पर्सन की पहले से कोई मेडिकल कंडीशन थोड़ी थी, तो यहाँ पर आप क्यों लगाए जा रहे हो गलती से। तो ये थोड़ा एगशेल प्रिंसिपल इसमें था, तो हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। बाकी आप नोटिस करोगे मेडिकल नेग्लिजेंस की, तो हमारा जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है ना, उसके अंतर्गत भी मेडिकल नेग्लिजेंस को कवर किया गया है। आप जानते होंगे जो हमारा कोपरा एक्ट है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो होता है, उसकी जब हम बात करते हैं ना, तो यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट को सर्विस की तरह यहाँ पे लेबल किया गया है। तो यानी कि कल को कोई डॉक्टर भी मेडिकल नेग्लिजेंस करता है तो आपके पास कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत वो कवरेज यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है, राइट। इसके अलावा पेशेंट के बहुत सारे राइट्स हैं, जैसे पेशेंट्स के पास राइट टू इन्फॉर्मेशन होता है कि उनकी इलनेस क्या है, किस तरह की उनकी ट्रीटमेंट यहाँ पे करी जाएगी, उनकी प्रिवेसी का यहाँ पे ध्यान रखा जाएगा डॉक्टर्स के द्वारा। साथ ही साथ पेशेंट्स के पास राइट टू सेकंड ओपिनियन भी है, अगर वो किसी एक डॉक्टर की मेडिसिन या ट्रीटमेंट के साथ उतना अग्री नहीं करते तो वो सेकंड ओपिनियन भी ले सकते हैं। Plus at the same time उनके पास इन्फॉर्म्ड कंसेंट है, अगर मान लो पर्सन अनकॉन्शियस है डिसीजन लेने के लिए तो उसके जो नियरेस्ट रिलेटिव्स होंगे वो कहीं ना कहीं उसके रिगार्डिंग जो भी कंसेंट होगा वो यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है ना। तो ये I hope आप समझ गए होंगे कि what exactly is eggshell skull principle. इसका एगशेल नाम इसीलिए आया है कि कोई पर्सन के ऊपर ऑलरेडी कुछ एग्जिस्टिंग ऐसी कंडीशन होती है और मान लो बहुत कमजोरी है उसको, एंड उसके ऊपर फिर ये चीज़ जब प्रिंसिपल लगाया जाता है कि उसके उसका इफेक्ट होता है उस केस के अंदर जो भी डैमेजेस होंगे वो यहाँ पर जो पर्सन ने उसको कॉज किए डैमेजेस, वो सारे डैमेजेस उसको यहाँ पे पे करने पड़ते हैं। This is eggshell skull principle, ठीक है। बड़े इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स आ रहे हैं। इंटरेस्ट की बात चलो ठीक है, पर हमें कहीं ना कहीं साथ ही साथ अपना मॉक टेस्ट भी अच्छे से देना है, जो कि होने जा रहा है पांच मई को, Srijan all India open prelims mock test. यहाँ पर आपको जीएस भी और सी सेट भी दोनों के यहाँ पे आपको टेस्ट देखने को मिलेगा। तो इंश्योर कीजिए कि पाँच मई को आप ये टेस्ट अच्छे से दीजिए ताकि आपको पता लग पाए कि आपकी प्रिपरेशन सही डायरेक्शन में जारी है या नहीं। ध्यान रखिएगा ये जो टेस्ट होगा आपका ऑनलाइन भी होगा, आपका ऑफलाइन भी आप दे सकते हो। ऑफलाइन ये हमारे सारे सेंटर्स रहे, यहाँ पर आप जाके इस टेस्ट को दे सकते हो, प्लस ऑनलाइन तो आप कहीं से भी दे सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इसका आपके लिए लिंक डाल दिया है, वहां पर जाइए, क्लिक कीजिए एंड डेफिनेटली इस टेस्ट के अंदर एनरोल करके अच्छे से पार्टिसिपेट कीजिए। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है regional economic outlook for Asia and Pacific for C Y twenty four. C Y का मतलब होता है कैलेंडर ईयर। कैलेंडर ईयर का मतलब जनवरी से लेकर आपका दिसंबर तक, जो जनवरी से लेकर दिसंबर 2024 का टाइम है, उसमें आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने बोला है कि जो एशिया और पैसिफिक ग्रोथ रेट है उसको यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। पहले बोला गया था कि 4.2% से एशिया की इकोनॉमी ग्रो करेगी, अब ग्रो करेगी वो साढ़े चार परसेंट से। इसका कारण क्या है? इसका कारण है इंडिया और चाइना, ठीक है, ये दोनों कंट्रीज बढ़िया कर रही हैं, जिस वजह से ये देखने को मिलता है। देखो आईएमएफ की जब हम बात करते हैं ना तो इनकी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पब्लिकेशंस हैं, जैसे world economic outlook, global financial stability report, fiscal monitor हो गया एंड रीजनल इकोनॉमिक आउटलुक हो गया। तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं ना, वो किसकी बात कर रहे हैं? वो रीजनल इकोनॉमिक आउटलुक की ही यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है ना। बाकी 2025 में ग्रोथ होगी एशिया की, वो 4.3% से ही ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर ना इस आर्टिकल के अंदर कुछ इकोनॉमी के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस किए गए थे, इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो एक आप जानते होंगे, एक होती है हमारी हेडलाइन इन्फ्लेशन। हेडलाइन इन्फ्लेशन का मतलब वो होता है जो आपकी न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस में देखने को मिलती है, जैसे राइट। अब न्यूज़पेपर में हेडलाइंस पढ़ता कौन है? सर आम आदमी पढ़ता है, जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, राइट। अब आम आदमी के लिए ना सब चीजें मैटर करती हैं कि भैया फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, पेट्रोलियम, गैस, इन सब के दाम कहीं ना कहीं कैसे चेंज हुए, इनके अंदर महंगाई कितनी आई। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन के अंदर ना हम सारी चीजें इंक्लूड कर लेते हैं। आप नोटिस करोगे यार ये चीजें ना बहुत वोलेटाइल होती हैं। वोलेटाइल मतलब इनके दाम बहुत ऊपर नीचे अचानक से हो सकते हैं, पर हेडलाइन के अंदर डेफिनेटली हमारे आम आदमी के लिए मैटर है, तो ये चीजें इंक्लूड होंगी। एक आता है इसके साथ ही कोर इन्फ्लेशन। कोर इन्फ्लेशन के पता अंदर क्या होता है? कोर इन्फ्लेशन के अंदर जो भी आपके वोलेटाइल सेक्टर्स होते हैं, जैसे फूड हो गया, एनर्जी हो गया, इनको हम एक्सक्लूड कर देते हैं, इनको हम हटा देते हैं। This is known as core inflation. तो यहाँ पर जो आईएमएफ ने बात करी है कि कोर इन्फ्लेशन कंटेंट है, इवन और जो हेडलाइन इन्फ्लेशन है और भी नीचे आ सकता है, जो कि एक अच्छी बात हमें देखने को मिल जाएगी। बाकी India fastest growing major economy है, ये एक अच्छी बात है। 2027 तक हम तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे। बाकी इंडिया की ग्रोथ रेट भी इन्होंने बताई है कि 2025-26 में साढ़े छह परसेंट एंड दो हज़ार चौबीस पच्चीस में six point eight percent grow करेगी। एक और इंपॉर्टेंट टर्म जो आपको पता होनी चाहिए, वो पता होना चाहिए फर्क between hard landing and a soft landing, क्योंकि यहाँ पर आईएमएफ ने इसके बारे में भी चर्चा करी है। अब ये क्या होता है सर हार्ड लैंडिंग और सॉफ्ट लैंडिंग? देखो जैसे कई बार ना महंगाई ज़्यादा बड़ी होती है, इन्फ्लेशन, राइट। अब इन्फ्लेशन को देखो कंट्रोल करने का तरीका यही होता है कि आप कुछ ना कुछ कोशिश करो, जैसे आरबीआई कोशिश करती है, सरकार कुछ भी कोशिश करती है, तो उस केस में कई बार पता क्या होता है, इन्फ्लेशन को कम करने के चक्कर में हमारी कई बार ना ग्रोथ नीचे आ जाती है, राइट। क्योंकि मान लो आप रेपो रेट बढ़ाओगे या और जो भी प्रोसेस करोगे, इन्फ्लेशन तो आपने शायद कंट्रोल कर लोगे, पर ग्रोथ नीचे आ जाती है। और कई बार हो सकता है आप कहीं ना कहीं रिसेशन में भी चले जाओ, लोगों की जॉब्स वगैरह भी चली जाए। अगर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के चक्कर के अंदर आप एक रिसेशन में चले जाते हो, आपकी इकोनॉमी की हालत बहुत खराब हो जाती है, उसका मतलब होता है कि भाई आपने लैंड तो कर दिया, पर ये अपने आप में लैंडिंग कैसी है, बहुत ही हार्ड लैंडिंग है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ऑन द अदर हैंड एक जो सॉफ्ट लैंडिंग होती है ना, इसका मतलब ये होता है कि आपने इन्फ्लेशन तो कंट्रोल कर लिया, पर कहीं ना कहीं ग्रोथ को भी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आपने नहीं होने दिया। This is known as soft landing. तो ये जो शब्द थे यहाँ पे इसने यूज किए थे कि किस तरह से ग्लोबल डिसइन्फ्लेशन होना and prospect of lower central bank interest rate, इन्होंने कहीं ना कहीं सॉफ्ट लैंडिंग करी है। तो ओवरऑल चीज़ें काफ़ी बढ़िया चल रही हैं, ऐसा यहाँ पे आईएमएफ का कहना है।
नेक्स्ट आ जाओ अगले टॉपिक की तरफ, rejection of MDH spices in USA salmonella contamination. अब आप पूछेंगे सर अभी थोड़े दिन पहले तो हमने पढ़ा था जब एमडीएच हो गया, एवरेस्ट हो गया, ठीक है ना, इनके जो कुछ, अ, प्रोडक्ट्स थे उनको सिंगापुर एंड साथ ही साथ हांगकांग उन्होंने यहाँ पे बैन कर दिया था या उन्होंने कुछ सस्पेंड कर दिया था, राइट। अब ये नई जो खबर आई है ये कहाँ से आई है सर? ये आई है यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब ये जो देखो ये जो मुद्दा था एमडीएच और एवरेस्ट वाला, यहाँ तो बात करी गई थी कि इनके अंदर ना कुछ कार्सिनोजेनिक यानी कि कैंसर कॉजिंग पेस्टिसाइड्स हमें देखने को मिले हैं, है ना, याद है ना हमने डिस्कस किया था। अब जो ये यूएस वाला मुद्दा है जहां पर उन्होंने एमडीएच के इनको यहाँ पे स्पाइसेस को यहाँ पे रिजेक्ट किया है, यहाँ पर बात करी गई है कि इनके अंदर साल्मोनेला आपको देखने को मिल जाएगा। साल्मोनेला क्या है? साल्मोनेला एक बैक्टीरिया है, इससे कहीं ना कहीं लोग बीमार पड़ते हैं। आपका स्टमक हो गया, आपका पेट, आपके इंटेस्टाइन्स, ये कहीं ना कहीं यहाँ पे उसको यहाँ पे इफेक्ट करता है, ठीक है ना। कई बार होता है कि आपका खाने के अंदर बैक्टीरिया होते हैं, जैसे मान लो कि अच्छे से कुक नहीं हुआ फूड, आपका कंटेमिनेटेड है फूड या फिर ड्रिंकिंग वाटर कंटेमिनेटेड है, उसके अंदर अक्सर साल्मोनेला इन्फेक्शन हमें देखने को मिल जाता है, जिस वजह से डिफरेंट डिफरेंट आपके सिम्टम्स, आपके चीज़ें हो सकती हैं। आपको फीवर हो सकता है, नौशिया हो सकता है, वॉमिटिंग आ सकती है, डायरिया हो गया, स्टमक क्रैम्प हो गया, ये सारी चीज़ें। और साल्मोनेला कंटेजियस भी होता है, फैल सकता है person to food to person, person to person, animals to person, food के थ्रू फैल सकता है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। अब देखो इंडिया की स्पाइस मार्केट को थोड़ा सा समझना इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। पहली बात तो ये समझो यार कि ये, ये जो ना इस तरह से रिफ्यूजल रेट था ये कोई पहली बार नहीं है, पर फर्क पता क्या हुआ है, पिछले साल भी हुआ है, उससे पिछले साल भी हुआ है, पर पहले बहुत कम था, लगभग 15% रिफ्यूजल रेट था। अब ये डबल से भी ज्यादा हो गया, अब इस साल का 31% देखने को मिल रहा है। यानी कि दिक्कतें पहले से थी पर वो दिक्कतें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, जिस वजह से इतनी ज्यादा रिपोर्ट्स आ रही हैं कि अब इसके स्पाइसेस को मना कर दिया, अब इसके स्पाइसेस को मना कर दिया। तो ये कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पे चिंता का कंसर्न डेफिनेटली बन चुका है, राइट। यहाँ पे आप नोटिस करोगे इंडिया दुनिया भर का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर स्पाइसेस का देखने को मिल जाएगा। दुनिया की 109 वैरायटीज में से 75 वैरायटीज इंडिया प्रोड्यूस करता है as per international organisation for standardisation. हम जो मेजर चीजें एक्सपोर्ट करते हैं उसमें pepper, cardamom, chilli, ginger, turmeric, बहुत सारे आप जानते होंगे यार, ये सब चीजें तो आप लोग घर पे भी यूज करते होंगे। 2023 की बात करें, इंडिया ने स्पाइसेस का एक्सपोर्ट किया 3.73 बिलियन डॉलर एंड फरवरी तक इस साल जो था वो 3.67 बिलियन डॉलर हम ऑलरेडी एक्सपोर्ट कर चुके हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, हमारी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट बहुत सी चीज़ें ग्रो करती हैं, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे थोड़ा इनके बारे में एक बेसिक आइडिया पता होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है आईसार 2023, Indian space situational assessment report 2023। यहाँ पर ISRO system for safe and sustainable space operation management I S four M इनके द्वारा रिलीज करी गई है रिपोर्ट आईसार। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है कि 2023 के अंदर हमने क्या-क्या किया, क्या-क्या चीज़ें स्टार्ट हुई, क्या उससे पहले चल रहा था। तो कुछ नंबर्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया के सैटेलाइट लॉन्चेस की बात करें तो जब से इंडिया की स्पेस एरा बिगन हुई है वहाँ से 127 इंडियन सैटेलाइट्स को हमने यहाँ पे, अ, लॉन्च किया है टिल थर्टी फर्स्ट दिसंबर। इसके अलावा इंडिया के कुछ इंपॉर्टेंट डीप स्पेस मिशन आप नोटिस कर पाओगे, चंद्रयान टू ऑर्बिटर हो गया, आदित्य एल वन हो गया, प्रपल्शन मॉड्यूल हो गया चंद्रयान थ्री का, ठीक है ना। तो ये भी एक्टिव थे बाय द एंड ऑफ 2023। इसके अलावा 21 इंडियन सैटेलाइट्स ने इंडियन एटमॉस्फेयर के अंदर वापस से री एंटर किया है। इसके साथ में अगर हम बात करें तो 2023 के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट लॉन्चेस हुए, जैसे चंद्रयान थ्री हो गया, आदित्य एल वन हो गया। इसके अलावा भी और डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे हमारे सेवन लॉन्चेस बहुत सक्सेसफुल रहे। टोटल 82 रॉकेट बॉडीज को यहाँ से प्लेस किया गया 2023 तक, ठीक है ना। बाकी आप एक चीज और नोटिस करोगे, यहाँ पे बात करिए इस रिपोर्ट के अंदर space object proximity analysis SOPA for satellites. क्या है इस चीज का मतलब? देखो कई बार ऐसा होता है कि स्पेस के अंदर ना कुछ ऐसे चीजें होती हैं जो बहुत पास में आ जाती हैं, ठीक है ना। कई बार मान लो यहाँ पे कुछ आइटम है, यहाँ पे कुछ आइटम है और ये टकराने वाली होती है। ऐसे केस के अंदर ना क्या चाहिए होता है, कोलिजन को अवॉइड करना होता है। उस केस में मैन्यूवरिंग करनी होती है कि अपने डायरेक्शन को, अपने पाथ को कहीं ना कहीं बदलना होता है। तो इस तरह से अगर आप नोटिस करोगे तो जो number of close approach alert receive हुए and plus at the same time collision को अवॉइड करने के लिए जो मैन्यूवर किया गया इसरो के द्वारा, वो हाईएस्ट था टिल डेट। ये चीज भी आपको सोपा यानी कि स्पेस ऑब्जेक्ट प्रॉक्सिमिटी एनालिसिस के थ्रू पता लग जाती है। जैसे आप नोटिस कर पाओगे नंबर इंक्रीज होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। एक मैंने कल आपको प्लेसेस इन news दिया था, ठीक है ना, कि आप मुझे बताइएगा इसके बारे में। तो कल क्या पूछा था, आईएमईसी के बारे में। ये क्या है IMEC? India Middle East Europe corridor. अब देखो 2020 के अंदर, नो नॉट 2020, पिछले साल ही आपका जी ट्वेंटी समिट हुआ, ठीक है, नई दिल्ली के अंदर। उस समय के ऊपर ना यहाँ पर इसको साइन किया गया India Middle East economic corridor को, यूरोप कॉरिडोर को। यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे कैसे कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी इंप्रूव करी जा रही है एंड डेफिनेटली इसकी जियोपॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। आपको ना ये कुछ नाम ध्यान में रखने होंगे इनका ना, देखो बहुत ज़्यादा news में रहे हैं तो यू मस्ट रिमेंबर कि अच्छा यार जबल अली की बात करें, जैसे मुंबई से ये कनेक्टेड है तो ये यूएई में आता है। अल गुवाहित हो गया तो ये यू, ये भी यूएई है। हरद हो गया, रियाद हो गया, अल हदीहा हो गया, ये सारे सऊदी अरब के अंदर आ जाते हैं। इसके अलावा हाइफा इसराइल के अंदर, आपका पिराइस जो है वो आपका ग्रीस के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये जो प्रोजेक्ट है ना दरअसल में ये पीजीआईआई यानी कि partnership for global infrastructure and investment, उसका एक पार्ट देखने को मिल जाएगा, जिसके माध्यम से हमारी जो लो इनकम कंट्रीज या मिडिल इनकम कंट्रीज है उनकी इन्वेस्टमेंट नीड्स को हम कहीं ना कहीं यहाँ पे फुलफिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह से India Middle East economic Europe economic corridor बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाता है, थोड़ा लोकेशन पर्सपेक्टिव से भी एंड इनका जो ओवरऑल पर्सपेक्टिव है वो भी, राइट। आज का आपका होमवर्क क्या रहेगा, आप मुझे बताओगे सुलीना चैनल के बारे में कि आखिर ये क्या है, कहाँ पर है ये, ये सारी बातें। आज का आपका होमवर्क ट्रू और फॉल्स के अंदर ये रहेगा। ये तीन ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट्स हैं जिनका आंसर मुझे आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। कल मैंने आपको जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। जब हम बात करते हैं ईईजेड की, तो ध्यान रखना ये दो सौ नॉटि, सॉरी, पाँच सौ नॉटिकल माइल नहीं, ये दो सौ नॉटिकल माइल होता है। तो पहला आपका गलत हो जाएगा। मीनाक्षी टेम्पल आपका तमिलनाडु के अंदर है, तो सेकंड भी आपका गलत है। एंड वैगे रिवर की बात करें तो ये बिल्कुल आपका करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा आज के आपके दो होमवर्क रहेंगे। एक होमवर्क रहेगा मीथेन हाइड्रेट के बारे में, इसका आंसर मुझे आप कमेंट्स में बता सकते हो। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा रिगार्डिंग मियाँ तानसेन, ठीक है। मैंने कल जो आपको होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। पब्लिक इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। देखो, जब भी आपकी स्टेट, चाहे central central government, state government, local government, जब कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करती है, जहां पर कुछ ना कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश करी जाती है, वो जनरली हमारा पब्लिक इन्वेस्टमेंट में आ जाता है और ये लॉन्ग टर्म हमारा देखने को मिल जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके जो पैक्स होते हैं, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज, इनके कंप्यूटराइजेशन करने से इनकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी एंड कहीं ना कहीं वो अकॉर्डिंगली टाइमली बेसिस के ऊपर अपने क्रेडिट को दे पाएंगी। तो ये बिल्कुल इन्वेस्टमेंट है। सोशल कैपिटल डेवलपमेंट हो गया एंड साथ साथ आपका कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटीज बनना, ये सारे आपके इन्वेस्टमेंट है। आप बात करते हो बाकियों की, देखो ये आपका सब्सिडी है एमएसपी देना, उसी तरह से आपका फ्री इलेक्ट्रिसिटी देना, ये आपकी एक सब्सिडी होती है। लोन्स को वेव ऑफ कर देना, ये भी आपकी सब्सिडी होती है। तो आपको पता होता है ना एग्रीकल्चर के अंदर दो चीजें होती हैं, एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट और पब्लिक सब्सिडी। तो आप अच्छे से समझ पाते हैं, अच्छा यार ये चीज सब्सिडी है, इसका उतना इंपैक्ट लॉन्ग टर्म नहीं देखने को मिल रहा। ऑन द अदर हैंड जब हम बात करते हैं जब फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कहीं ना कहीं बन रहा है, वो आपका लॉन्ग टर्म में हेल्प कर रहा है, तो वो चीजें आपकी उस तरह से बन जाती है। तो एक्चुअल में इसका आंसर बनेगा फिजिकल इन्वेस्टमेंट वाले का या पब्लिक इन्वेस्टमेंट वाले का, वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। Two three and six is the correct answer. दूसरा मैंने आपको होमवर्क दिया था पार्ट फोर के बारे में। अब आप जानते होंगे पार्ट थ्री हमारा होता है फंडामेंटल राइट एंड पार्ट फोर आ जाता है हमारा डीपीएसपी। तो बात दरअसल में डीपीएसपी की हो रही है। ये पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि डीपीएसपी इन्फोर्सेबल होता है कोर्ट्स के द्वारा, क्या सही बात है? नहीं, अरे DPSP are non justiciable in nature, तो पहला गलत। दूसरा बात ठीक है कि हाँ these are not enforceable by court. तीसरा कह रहा है यहाँ पे कि इससे कहीं ना कहीं जो स्टेट की मेकिंग ऑफ लॉज है वो इंपैक्ट होती है। बिल्कुल, देखो नाम में ही क्या है, directive principle of state policy, तो एक तरह की डायरेक्शंस है कि भैया स्टेट को ये सब चीजें कहीं ना कहीं करनी चाहिए एंड डिफरेंट डिफरेंट लॉज भी उस हिसाब से बनाए जाते हैं। तो एक्चुअल में यहाँ पे option D two and three only is the right answer, पहला आपका गलत था। दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल pw onlyias जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, अपनी प्रेपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.